दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आप व्हाट्सएप पर नया नंबर सेव कैसे कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, अगर आप भी व्हाट्सएप पर contact number save करना चाहते हो, अगर आप व्हाट्सएप पर कोई भी नया नंबर सेव करना चाहते हो तो आज के इस वीडियो को आप पूरा देखना। तो इसके लिए सबसे पहले हम व्हाट्सएप को ओपन करते हैं। व्हाट्सएप ओपन करने के बाद दोस्तों आपको जो है यहाँ पर नीचे की ओर ये वाला आइकन शो कराए तो आपको इस आइकन पर क्लिक करना है। और इस पर क्लिक करने के बाद अब गाइज़ यहाँ पर आपको जो है व्हाट्सएप पर कोई नया नंबर सेव करने के लिए आपको एक न्यू कॉन्टैक्ट का ऑप्शन दिख रहा है तो आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको जो है क्रिएट कॉन्टैक्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना और इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप जो है अगर आप अपने सिम कार्ड में नंबर सेव करना चाहते हो तो सिम कार्ड को चूज़ कर सकते हो। अगर आप आईडी पर गूगल आईडी पर सेव करना चाहते हो तो गूगल आईडी भी सिलेक्ट कर सकते हो। फिलहाल मैं सिम कार्ड को चूज़ कर लेता हूँ। अब गाइज़ आपको नेम ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आप जिस भी नेम से जो है अपना जो भी यहाँ पर नंबर सेव करना चाहते हो यहाँ पर आपको नेम टाइप करना है। इसके बाद दोस्तों फ़ोन ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपको मोबाइल नंबर डालना है और इसके बाद आपको जो है अगर आप ईमेल सेव करना चाहते हो तो ईमेल भी उसका डाल सकते हो। फिलहाल मैं मोबाइल ऑप्शन पर क्लिक करके अपना फ़ोन नंबर यहाँ पर डाल देता हूँ और फ़ोन नंबर डालने के बाद आपको टिक ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो इस तरीके से आपको अपना मोबाइल नंबर डाल देना है। इसके बाद सिंपली आपको टिक पर क्लिक करना और गाइज़ आपका जो है नंबर सेव हो जाएगा। इसके बाद यहाँ से बैक आने के बाद अब गाइज़ जैसे आप फिर से इस ऑप्शन पर क्लिक करोगे व्हाट्सएप में इस ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपका जो है जो नंबर आपने सेव करा था वो यहाँ पर लिस्ट में आ जाएगा, या फिर आप थ्री डॉट पर क्लिक करके यहाँ से आप रिफ्रेश पर क्लिक करके इसको रिफ्रेश कर सकते हो। इसके बाद गाइस आप देख सकते हो मैंने जो यहाँ पर जे ट्रिपल पी यहाँ पर इस तरीके से मैंने जो है नंबर सेव करा था वो नंबर यहाँ पर आ चुका है। तो इस तरीके से गाइज व्हाट्सअप में आप कोई भी नया नंबर सेव कर सकते हो। इसके अलावा दोस्तों आप डायरेक्टली अपने मोबाइल के डायलर में जा कर के नंबर टाइप करके यहाँ से भी आप नंबर सेव कर सकते हो। सो इस तरीके से आप व्हाट्सएप में नया नंबर सेव कर सकते हो। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिएगा।